प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एस्ट्रो तक में। मैं हूं Rakhie Mishra और आज हम बात करने वाले हैं नवरात्रि के पावन पर्व के बारे में। नवरात्रि का यह पावन पर्व 22 मार्च को शुरू होने जा रहा है। चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से शुरू होता है नवरात्रि का ये महापर्व और यह इस बार चलेगा पूरे नौ दिन। और माँ की जो सवारी है, इस बार माँ की सवारी नौका पर है, तो यह भी एक शुभ संकेत है, हमारे लिए सुख समृद्धि का संकेत है। जब हम माँ की पूजा करते हैं तो उनके पूजा पाठ आराधना के साथ, उनके जप के साथ, दुर्गा सप्तशती के पाठ के साथ माँ के भोग का भी विशेष महत्व होता है। माँ को प्रसन्न करने के लिए आप उनकी पसंद की चीज़ों का उन्हें भोग लगा सकते हैं। तो आपको नवदुर्गा की इस पूजा के समय में हर दिन किस चीज़ का भोग लगाना चाहिए, आइए जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रतिपदा यानी कि प्रथम नवरात्रि के बारे में, जिस दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। इस दिन आपको माँ शैलपुत्री को घी का भोग ज़रूर लगाना चाहिए या फिर घी से बनी हुई चीज़ों का आपको भोग लगाना चाहिए। इस दिन आपको अपनी माँ से अपने रोगों, अपने कष्टों को दूर करने के लिए प्रार्थना ज़रूर करनी चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं द्वितीया की बात, यानी कि दूसरे नवरात्रि में माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। इस दिन आपको माँ को शक्कर, चीनी, मिश्री इन चीज़ों का भोग ज़रूर लगाना चाहिए और माँ से अपनी लंबी आयु के लिए आप प्रार्थना इस दिन ज़रूर करें। इसके साथ ही हम बात करेंगे तीसरे नवरात्रि यानी कि तृतीया के बारे में। तीसरे नवरात्रि में माँ चंद्र घंटा की पूजा की जाती है और आपको माँ को या तो साबूदाने की खीर या फिर आपको उन्हें मखाने की खीर ज़रूर अर्पित करनी चाहिए। माँ चंद्रघंटा आपके सभी दुखों को दूर ज़रूर करेंगी। चतुर्थी के दिन यानी कि आपको चौथे नवरात्रि पे माँ कुष्मांडा की पूजा की जाती है और माँ कुष्मांडा को आपको मालपुए का भोग ज़रूर लगाना चाहिए।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
पंचमी यानी कि पांचवें नवरात्रि के दिन माँ स्कंद माता की पूजा की जाती है और इसके साथ ही आपको माँ को फलों का भोग लगाना चाहिए। विशेषकर आपको माँ को केले का भोग ज़रूर लगाना चाहिए। माँ स्कंद माता आपके जीवन के सभी कष्टों को दूर ज़रूर करेंगी। इसके साथ ही अगर हम छठे नवरात्रि की बात करें, षष्ठी तिथि की बात करें, तो इस दिन माँ के कात्यायनी रूप की पूजा की जाती है और इस दिन आपको माँ को शहद का भोग ज़रूर लगाना चाहिए।
ऐसा करने से आपके जीवन में अगर किसी भी तरह के दुख हैं, संकट हैं या फिर आपके जीवन से प्रेम कहीं दूर चला गया है तो माँ आपके जीवन में एक मिठास फिर से ज़रूर भरेंगी। तो इस दिन आपको माँ को शहद का भोग ज़रूर लगाना चाहिए। अब हम बात करेंगे माँ के सातवें नवरात्रि की, सप्तमी की, जिस दिन माँ के काल रात्रि की पूजा की जाती है। इस दिन आपको माँ को गुड़ से बनी हुई चीज़ों का भोग लगाना चाहिए, गुड़ से बनी मिठाई का आप भोग लगा सकते हैं। और ये जो आप भोग लगाते हैं, ये प्रसाद आपको सभी को वितरित ज़रूर करना चाहिए, जिससे माँ आपके सभी कष्टों को दूर ज़रूर करती हैं। इसके बाद बात करते हैं अष्टमी तिथि की। अष्टमी के दिन माँ के महागौरी रूप की आराधना की जाती है। इस दिन आपको माँ को नारियल से बनी हुई मिठाइयों का भोग लगाना चाहिए। इसके साथ साथ कुछ लोग अष्टमी के दिन ही अपने जो नवरात्र होते हैं उनकी पूजा को पूर्ण करते हैं और माँ को पूर्ण भोग भी लगाते हैं। तो इस दिन जो अपना व्रत पूरा करते हैं वो माँ को हलवे और पूरी का भोग भी लगा सकते हैं। अब इसके बाद अगर हम बात करें माँ के आखिरी नवरात्रि की, यानी कि नवे नवरात्रि की, तो इस दिन माँ सिद्धरात्रि माँ दुर्गा की पूजा की जाती है। तो इस दिन आपको माँ को अनार के फल का भोग, अनार का भोग ज़रूर लगाना चाहिए और इसके साथ ही आप माँ को हलवे का भोग भी लगा सकते हैं। इन सभी भोग के साथ साथ माँ के जप का, माँ के मंत्रों के जप का बहुत महत्व है। तो आपको सभी नौ दिन में माँ के इस मंत्र, माँ के बीज मंत्र का जप ज़रूर करना चाहिए जब आप माँ को भोग लगाते हैं। ये मंत्र है ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै। इस मंत्र का जप आप ज़रूर करें और जो प्रसाद, जो भोग आप माँ को अर्पित करते हैं वो सभी में वितरित ज़रूर करें। आप देखेंगे कि आपके जीवन से कष्ट कैसे दूर होते हैं और आपके जीवन में बदलाव भी आप देखेंगे। इस नववर्ष के साथ आप ये चीज़ें करके अपने जीवन में बदलाव ज़रूर देखेंगे। तो ऐसी ही जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए एस्ट्रो तक। जय माँ दुर्गा।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।